नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि हमारे फार्म पर मुर्गियों की बीट अब हो रही है यहां पर पतली। हाँ दोस्तों, यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल कि हमारे फार्म पर अब मुर्गियों की बीट हो रही है पतली। आखिर मुर्गियों की बीट क्यों होती है पतली? क्या यह किसी बीमारी का लक्षण है? अगर हाँ तो इस बीमारी का नाम क्या है? क्या इस बीमारी की वजह से मुर्गियां मर सकती है? आपके मन में उत्पन्न हुए हर सवाल का जवाब आज इस वीडियो के माध्यम से मैं देने वाला हूं। इसलिए दोस्तों, यह वीडियो शुरुआत से लेकर यहां पर अंत तक देख लीजिए। वीडियो अंत तक देखते हुए यदि आपको पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए जरूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal व्हाट्सएप number, व्हाट्सएप group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए जरूर लिंक को यहां पर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर यहां पर अनुरोध करता हूं कि दोस्तों, आप सभी को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया यहां पर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि हमारे फार्म पर अब मुर्गियों की बीट हो रही है पतली। ऐसे में मुर्गियों की बीट पतली क्यों होती है? बीट पतली होने का कारण क्या है और इसका उपाय क्या है? दोस्तों, इन सभी सवालों के लेते हैं यहां पर जवाब। लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए सबसे बड़ी खुशखबर लेकर आया हूं दोस्तों कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से कर दिया है व्हाट्सएप ग्रुप ओपन। इस व्हाट्सएप ग्रुप के साथ आप मुफ्त में जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए आपको एक आसान काम करना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, वहां पर जाइए और लिंक को टच कर दीजिए, आप तुरंत व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ जाएंगे। और साथ ही साथ में दोस्तों, आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण जानकारी कि 140 करोड़ की जनसंख्या को अभिभूत करते हुए भारतवर्ष में desimurgipalan में हो रही है क्रांति और desimurgipalan में पहली बार दोस्तों आपको मिलने वाली है ट्रेनिंग। हाँ दोस्तों, उत्पादन से लेके बिक्री तक, प्रोडक्शन से लेके मार्केटिंग तक आप सभी को मिलेगी सटीक जानकारी। यह जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको करना है केवल एक काम करना है, ट्रेनिंग सेशन के लिए रजिस्ट्रेशन। और एक बार आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो दुनिया की कोई भी ताकत इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से आपको वंचित नहीं कर पाएगी। अगर आपको यहां पर हमारे साथ जुड़ना है तो किस प्रकार से, तो दोस्तों आप केवल 500 रुपए के मासिक शुल्क पर हमारे साथ जुड़कर यहां पर कमा सकते हो लाखों का मुनाफा। और यह करने के लिए दोस्तों आपको करना क्या है, चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कॉल करना है। यह कॉल उठाऊंगा मैं यानी उदय लाड, और आपको पूरी पूरी जानकारी यहां पर दी जाएगी कि उत्पादन से लेके बिक्री तक, प्रोडक्शन से लेके मार्केटिंग तक इंडियन मुर्गी पालन आपको किस प्रकार से यहां पर सहयोग करेगा। और इसके साथ दोस्तों एक महत्वपूर्ण जानकारी कि हम क्या करते हैं कि फीड का खर्चा घटाना, बीमारी आने से पहले और आने के बाद टीकाकरण की जानकारी, आधुनिक तंत्र जो होता है इंक्यूबेटर का इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा चूजों का प्रोडक्शन और मार्केटिंग में आपको सहयोग, यह सभी बातें हमसे हो गई। छोटी छोटी बड़ी से बड़ी हर समस्या का सॉल्यूशन मिलेगा केवल 500 रुपए के मासिक शुल्क पर। अगर आपकी हो चाह कमाना हो लाखों का मुनाफा तो करियर के ऑप्शन के तौर पर मुर्गी पालन के व्यवसाय को अपनाकर हमारे साथ जुड़ जाइए। जुड़ने का है आसान तरीका, कॉल कर दीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। तो देखिए दोस्तों, अब समस्या पर आते हैं कि हमारी मुर्गियों की बीट पतली हो रही। मुर्गियों की बीट पतली क्यों होती है? तो देखिए दोस्तों, ये अमूमन दिक्कत आती है सर्दियों के और बरसात के मौसम में, जब मुर्गियों को जो फिर खाया वो डाइजेस्ट करने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है और शरीर के अंदर जो है दोस्तों पानी का प्रमाण बढ़ जाए तो ये दिक्कत आती है। और ऐसे में अगर फिर भी आप गीला दे रहे हो और ऐसा फिर दे रहे हो कि जिसमें पानी का प्रतिशत ज़्यादा है तो दोस्तों इन दिक्कतों का आपको यहाँ पर सामना करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों फिर ये किसी बीमारी का नाम है क्या? तो देखिए, पतली बीट होना ये जो है डायरिया का लक्षण है। इस बीमारी की वजह से डायरेक्टली तो मॉर्टेलिटी नहीं होती है, लेकिन शरीर के अंदर के पोषक तत्व निकल जाते हैं। उसके बाद जो मुर्गी होती है वो कमज़ोर हो जाती है और उसके बाद दूसरी जो भिन्न भिन्न बीमारियां होती है मुर्गी पर अटैक कर लेती है, जिस कारणवश मुर्गी को कभी आपको रानीखेत हो, सीआरडी हो, माता बीमारी हो या दूसरी बीमारियों का भी सामना करना पड़ सकता है। यानी कि डायरेक्टली डायरिया की वजह से मुर्गी मरेगी नहीं तो भी दूसरे कारणों से मरेगी, इसलिए इसको हल्के में मत लीजिए। और ऐसे में फिर आपकी मुर्गियों की बीट पतली हो रही है तो करना क्या है, तो आपको ओ आर एस देना है। ओ आर एस एक पाउडर होता है जिसमें जिंक का प्रमाण होता है, जो वहाँ पर जो पतली बीट है उसे भी रोकता है और ज़्यादा बीट होने की समस्या से निजात भी कर देता है। अब इसका इस्तेमाल किस प्रकार से करना है, तो 1 लीटर के पानी में 2 से 3 ग्राम यदि ओ आर एस डाल दोगे और ये घोल मिलाकर अगर आप 3 दिनों तक इसका इस्तेमाल करोगे तो आपकी मुर्गियों की पतली बीट जो है नॉर्मल बीट में तब्दील हो जाएगी और आपकी मुर्गियों पर बीमारी आने का जो खतरा है दोस्तों तकरीबन 50 से 80% यहाँ पर समाप्त हो जाता है। तो इसलिए आपके फार्म पर मुर्गियों की यदि बीट पतली हो रही है तो जल्दी से जाइए, भागा दौड़ी करते ओ आर एस को लाइए और ओ आर एस को लाने के बाद एक लीटर में दो से तीन ग्राम मिलाकर तीन दिन कंटिन्यूस दे दीजिए। तो दोस्तों, ऐसी समस्याएं आपके सामने आती है, हमारे जो ट्रेनिंग सेशन में ज्वाइन है मुर्गी पालक भाई उनके सामने आती है, लेकिन वो आने से पहले मैं सोल्यूशन देता हूँ। इसलिए मेरे साथ जो जुड़ा हुआ किसान है मुर्गी पालक भाई आज लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहा है। क्या आपको भी लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है? तो करियर के ऑप्शन के तौर पर desimurgipalan को चुनकर हमारे इंडियन मुर्गी पालन के ट्रेनिंग सेशन के साथ ज्वाइन हो जाइए दोस्तों, केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर, जहां पर आपको उत्पादन से लेकर बिक्री तक पूरा नॉलेज दिया जाएगा, जिससे आपको लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता यहां पर जो है दोस्तों खुल जाएगा। तो अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है और हमारे साथ जुड़ना है तो संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। तो दोस्तों, इसी के साथ इंडियन मुर्गी पालन के नाम से हमने व्हाट्सएप ग्रुप ओपन कर दिया आपकी सेवा करने के लिए। इस व्हाट्सएप ग्रुप में यदि आपको जुड़ना हो तो जुड़ने के लिए एक ही काम कीजिए दोस्तों, आप इस वीडियो के व्हाट्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, वहाँ पर जाके आप टच कर दीजिए लिंक को, आप तुरंत यहाँ पर मुफ्त में हमारे साथ जुड़ जाओगे, जिससे क्या होगा कि आपको सहयोग हम कर पाएंगे। तो दोस्तों, ये था पूरा वीडियो कि जिसमें हमने आज देखा कि मुर्गियां पतली बीट क्यों करती है, किस बीमारी का ये लक्षण है और पतली बीट करती है तो कौन सा इलाज हमें यहाँ पर करना चाहिए। तो आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal व्हाट्सएप number, व्हाट्सएप group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। और रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से यहाँ पर हाथ जोड़कर विनती करता हूँ। दोस्तों, आप सभी को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।